फ्रेंड्स, आप सभी को मेरा शत शत प्रणाम। आप सभी का स्वागत है मेरे इस YouTube channel पर जिसका नाम है katha sagar। तो आज हम जानेंगे कि चंद्र ग्रहण के बाद ऐसी कौन सी चार चीजें हैं जिसका दान करने मात्र से आपको सुख, समृद्धि और यश की प्राप्ति होती है। हिंदू धार्मिक शास्त्रों के अनुसार ग्रहण के बाद दान का विशेष महत्व माना जाता है। चंद्र ग्रहण के समय सूर्य, चंद्रमा एवं पृथ्वी एक ही क्रम में होते हैं, जिसके कारण चंद्र ग्रहण लगता है। ग्रहण के बाद कुछ विशेष वस्तुओं का दान करने से ग्रहण के दुष्प्रभाव दूर होते हैं, जिसमें सर्वप्रथम है चावल। चावल को अक्षत भी कहा गया है, जिसका संबंध चंद्रमा से होता है। शुभ कार्यों से पहले सदैव अक्षत का प्रयोग किया जाता है। ग्रहण के बाद चावल का दान करने से घर में धन धान्य की कोई कमी नहीं होती है। दूसरा है दूध। चंद्र ग्रहण के पश्चात दूध का दान करने से माता लक्ष्मी और भगवान नारायण का आशीर्वाद प्राप्त होता है। शास्त्रों के अनुसार दूध का विशेष महत्व चंद्रमा के साथ माना गया है। तीसरा है शक्कर। शक्कर के दान से इष्ट देवी देवताओं के आशीर्वाद की प्राप्ति होती है। और अंत में है चांदी। चांदी का दान बहुत विशेष होता है। इससे व्यक्ति को कुशाग्र बुद्धि एवं धन वैभव से संपन्नता का आशीर्वाद प्राप्त होता है। इस तरीके से चार चीजों का दान करके आप पांच तरह के शुभ फल प्राप्त कर सकते हैं, जैसे कि मान सम्मान में वृद्धि होती है, धन का आगमन होता है,
विकट समस्याओं का समाधान प्राप्त होता है, सुख शांति का वातावरण होता है एवं यश, बल एवं मानसिक शक्ति प्राप्त होती है। तो दोस्तों, इस तरीके से आप ये चार चीज़ों का दान करने मात्र से शुभ फल की प्राप्ति आसानी से कर सकते हैं। यह ज़रूरी नहीं है कि चारों चीज़ें होना चाहिए, इसमें से अगर आप कोई एक चीज़ का भी दान करते हैं तो उससे भी आपको शुभता एवं शुभ फल की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों, इसी तरीके से मेरे साथ बने रहिए ऐसी रोचक कथाएं जानने के लिए, उपाय जानने के लिए, और मेरे YouTube channel को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।